30,000 की सैलरी, 44 लाख का बीमा, 4 साल की नौकरी। अग्निवीरों को क्या क्या मिलेगा, कितना होगा एनुअल पैकेज? आपके हर सवाल का जवाब हम देंगे। बस इस रिपोर्ट को अंत तक देखिएगा और समझिएगा कि कैसे मंगलवार का दिन बहुत बड़ा दिन साबित हुआ, क्योंकि देश के रक्षा मंत्री ने युवाओं को बड़ी सौगात दी। कोरोना की भेंट चढ़ी सेना की भर्तियों को लेकर केंद्र सरकार ने एक अहम फैसला लिया। तो चलिए अब समझिए कि क्या क्या है अग्निवीरों की दास्तान। सवाल नंबर 1 जो आपके मन में है, कौन बन सकेगा अग्निवीर? तो चलिए सबसे पहले इस सवाल का जवाब जान लीजिए कि कौन बन सकेगा अग्निवीर। Agnipath Scheme में भर्ती के लिए युवाओं की उम्र 17 साल 6 महीने से 21 महीने के बीच होनी जरूरी है। युवाओं को ट्रेनिंग पीरियड के साथ साथ कुल 4 सालों के लिए आर्म्ड सर्विसेज के लिए सेवा का मौका मिलेगा और भर्ती सेना भी तय नियम अनुसार ही होगी। अब आपके जहन में सवाल दूसरा आएगा। सवाल नंबर 2 ये कि कितना होगा एनुअल पैकेज। अग्निवीरों के लिए सरकार ने एक सेवा निधि की घोषणा भी की है और उसी ऐलान के मुताबिक इसमें सबसे पहले साल युवाओं को 30,000 रुपये मासिक पे पर रखा जाएगा, जिसमें ईपीएफ, पीपीएफ की सुविधा के साथ साथ अग्निवीर पहले साल 4,76,000 रुपये पाएंगे और चौथे साल तक वेतन 40,000 रुपये यानी सालाना 6,92,000 रुपये तक मिलेगा। राष्ट्र की सेवा की इस ट्रेनिंग के वक्त अग्निवीरों को तमाम सैन्य कौशल और अनुभव के साथ साथ अनुशासन, शारीरिक फिटनेस, साहस और देश प्रेम के जज्बे को मजबूत करने की कोशिश में एक बड़ा कदम माना जा रहा है। 4 साल के इस कार्यकाल के बाद अग्निवीरों को नागरिक समाज में शामिल किया जाएगा, जहां वो राष्ट्र निर्माण के लिए योगदान देंगे। अब आपके मन में सवाल आएगा कि इस ट्रेनिंग के बाद क्या होगा। जी, सवाल नंबर 3 कि ट्रेनिंग के बाद क्या होगा। ट्रेनिंग के बाद मिलेगा सर्टिफिकेट। हर एक अग्निवीर जब कौशल हासिल करेगा तो उसे यूनिक बायोडाटा का हिस्सा बनाने के लिए एक प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा। इतना ही नहीं, अग्निवीरों को लेकर एक और बड़ा फैसला अभी बाकी है, क्योंकि 4 साल के बाद सेना भर्ती के लिए वॉलंटियर करने का मौका भी इन्हीं को दिया जाएगा।
आप सब मेरी इस बात से जरूर सहमत होंगे कि संपूर्ण राष्ट्र, खासतौर पर हमारे नौजवान, आर्म्ड फोर्सेस को सम्मान के नजरिए से देखते हैं। अपने जीवन काल में कभी न कभी प्रत्येक बच्चा सेना की वर्दी धारण करने की वह तमन्ना रखता है। अग्निपथ योजना के अंतर्गत यह प्रयास किया जा रहा है कि इंडियन आर्म्ड फोर्सेस का प्रोफाइल पूरी तरह से यूथफुल हो।
यूथफुल प्रोफाइल से यह फायदा भी होगा कि उन्हें नई नई टेक्नोलॉजी के लिए आसानी से ट्रेन किया जा सकेगा और उनकी हेल्थ और फिटनेस का लेवल भी काफ़ी बेहतर होगा। साथियों, इस अग्निपथ योजना से एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज बढ़ेंगी और अग्निवीर सेवा के दौरान अर्जित स्किल्स एवं एक्सपीरियंस उन्हें विभिन्न क्षेत्रों में एम्प्लॉयमेंट भी प्राप्त कराएगा और इससे भारतीय अर्थव्यवस्था को भी हायर स्किल्ड वर्कफोर्स की उपलब्धता होगी।
सेना में 25% अग्निवीरों को रिटेन भी किया जाएगा जो निपुण और सक्षम होंगे। और हाँ, ये तभी संभव होगा अगर उस समय सेना में भर्ती निकली होगी। इसके लिए 4 साल का कार्यकाल पूरा कर चुके अग्निवीर वॉलंटियर कर सकेंगे। यानी Agnipath Scheme पहले साल युवाओं को 30,000 रुपए मासिक वेतन, ईपीएफ पीपीएफ की सुविधा के साथ अग्निवीर देश सेवा में जुट सकते हैं। यानी साफ है कि अग्निवीर का कार्यकाल पूरा करने के बाद देशभक्ति का जज्बा लिए युवाओं के लिए रास्ते और खुलेंगे। निश्चित रूप से राष्ट्र निर्माण की दिशा में ये एक बड़ा कदम है। तो तैयार हो जाइए अग्निपथ के लिए। Bureau report, news world India.